23 मार्च को हमने गुलाब सिंग के घर पर हुई रेड को लेकर Election Commission से time मांगा, कुछ नहीं करता 23 मार्च से आज 5 अप्रेल हो गया, Election Commission ने हमें मिलने का time नहीं दिया Election Commission ने Income Tax Department को कोई notice नहीं दिया लेकिन जब भारतिय जनतापाटी करती है, तो 12 घंटे के अंदर-अंदर election commission notice भी भेजती है, notice भेजने से पहले भारतिय जनतापाटी को report भी करती है, खबर भी चलवाती है, किस तरह से इस देश की बड़ी-बड़ी agencies भारतिय जनतापाटी की केंद्र सरकार के सामने हो चाहे वो ED हो चाहे वो Income Tax Department हो चाहे वो State Bank of India हो Election Commission of India की आँखों के सामने केंद्र सरकार भारतिय जनता पाटी शासित केंद्र सरकार CBI का ED का Income Tax Department का खुले आम मिस्यूज कर रही है election से पहले Election Commission of India विपक्ष की जहां पे सरकारें हैं वहां पे Chief Secretary बदल देती है Home Secretary बदल देती है, DGP Police बदल देती है लेकिन जब विपक्ष के नेता इंडिया गड़बंदन के नेता Election Commission के पास जाते हैं और ये डिमांड करते हैं कि चुनाव तक इंटेरिम तोर पर Income Tax Department, CBI, ED के Directors को बदला जाए तो Election Commission कुछ नहीं करता आज Election Commission of India ने मेरी एक Press Conference पर मुझे नोटेस भीजा ये भारतिय जनता पार्टी की चार अपरेल की एक शिकायप पर आधारित है तो चार अपरेल को भारतिय जनता पार्टी शिकायप करती है पांच अपरेल को ग्यारा बज़ के पंदरा मिनट पर सभी न्यूज चैनल पर फ्लैश होता है कि Election Commission of India ने आमादली पार्टी की नेता आतिशी को नोटिस भीजा हर चैनल पर ये न्यूज चलने के बाद ग्यारा बज़ के पंदरा मिनट पर ये न्यूज टीवी पर चलती है और उसके आदा घंटा बाद 11 बज़ के 45 मिनट पर मुझे आक्चुली नोटिस मिलता है नोटिस मुझे एमेल किया जाता है इसका मतलब Election Commission of India के नोटिस की खबर पहले भारतिय जनता पार्टी मीडिया में प्लांड करती है उसके बाद Election Commission of India नोटिस देती है आज मैं इस देश की Election Commission से पूछना चाहती हूँ क्या आप भारतिय जनता पार्टी का एक अनुशांगिक संगठन बन गए है जब Inforcement Directorate Modern Code of Conduct लगने के बाद एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर एक उपोजिशन के प्रमुख चहरे देश की छे नैशनल पार्टी में से एक के नैशनल कन्वीनर को गिरफतार करती है तो क्या Election Commission ED को नोटिस भेजती है जब Income Tax Department देश की एक बड़ी Opposition Party Congress Party का Bank Account सील करती है तो क्या Election Commission Income Tax Department को नोटिस भेजती है जब Income Tax Department CPI, CPM को बरसों पुरानी उनकी filing के बारे में उनकी returns के बारे में चुनाव की घोशना के बाद नोटिस भेजती है तो क्या Election Commission केंद्र सरकार की Income Tax Department को नोटिस भेजती है Election Commission of India की आँखों के सामने केंद्र सरकार भारतिय जनता पाटी शासित केंद्र सरकार CBI का, ED का, Income Tax Department का खुले आम मिस्यूज कर रही है Election से पहले Election Commission of India विपक्ष की जहां पे सरकारी है वहां पे Chief Secretary बदल देती है, Home Secretary बदल देती है, DGP Police बदल देती है लेकिन जब विपक्ष के नेता, इंडिया गटबंदन के नेता Election Commission के पास जाते हैं और ये डिमांड करते हैं कि चुनाव तक, इंटेरिम तौर पर, Income Tax Department, CBI, ED के डिरेक्टर्स को बदला जाए तो Election Commission कुछ नहीं करता चुनाव की घोशना के बाद, Income Tax Department, आम आदमी पार्टी के विधायक और नेता गुलाब सिंग के घर पर रेड करती है आम आदमी पार्टी उसकी शिकायत करती है आम आदमी पार्टी मिलने का टाइम मांगती है Election Commission, कोई action नहीं लेता Election Commission 23 मार्च को हमने गुलाब सिंग के घर पर हुई रेड को लेकर Election Commission से टाइम मांगा 23 मार्च से आज 5 अपरेल हो गया Election Commission ने हमें मिलने का टाइम नहीं दिया Election Commission ने Income Tax Department को कोई notice नहीं दिया लेकिन जब भारतिय जनता पार्टी कंप्लेंट करती है तो 12 घंते के अंदर अंदर Election Commission नोटिस भी भेजती है नोटिस भेजने से पहले भारतिय जनता पार्टी को रिपोर्ट भी करती है खबर भी चलवाती है आम आदमी पार्टी का ओफिस सील हुआ चार दिन तक लगातार आम आदमी पार्टी के ओफिस के चारों और बैरिकेड लगे रहे पुलीस ने सील करके रख दिया हमने फिर चिठी भेजी हमने 26 मार्च को चिठी भेजी Election Commission से टाइम मांगा कि हमने 23 मार्च को चिठी लिखी थी हम फिर से 26 मार्च को चिठी लिख रहे हैं कि हमारे पार्टी आफिस को सील कर दिया गया है हमारे पार्टी के नेता नहीं पहुँच पा रहे हमारे पार्टी के कैंडिडेट नहीं पहुँच पा रहे लेकिन Election Commission ने टाइम नहीं दिया Election Commission ने दिल्ली पुलिस को हमने 29 मार्च को, फिर 1 अपरेल को, आज फिर से 5 अपरेल को, हमने बार बार election commission को भारतिय जनता पाटी के model code of conduct के violations पर, उनके आपत्ती जनक पोस्टर्स पर, उनके illegal hoardings पर चिप्थियां भेजी. लेकिन ना 29 मार्च को, ना 1 अपरेल को, और आज election commission ने भारतिय जनता पार्टी को कोई notice नहीं दे जाएंगा, तो आज ये देश के लिए चिंता का विशे है, कि election commission of India, जिसकी जिम्मेदारी है non-partisan होना, जिसकी जिम्मेदारी है free and fair election करवाना, जिसकी जिम्मेदारी है level playing field देना, आज उस election commission की neutrality पर सवाल उठ रहा है, हमने देख लिया, कि किस तरह से इस देश की बड़ी बड़ी agencies, भारतिय जनता पार्टी की केंद्र सरकार के सामने नतमस्तक हो गई हैं, चाहे वो CBI हो, चाहे वो ED हो, चाहे वो Income Tax Department हो, चाहे वो State Bank of India हो, लेकिन आज मैं election commission से अपील करना चाहती हूँ, कि आपको इस देश के सम्विधान ने एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है, इस देश के सम्विधान ने आपको इस देश के लोगतंत्र को बचाने की जिम्मेदारी दी है, जो आज तीनों election commissioners, चाहे वो राजीर कुमार जी हो, चाहे वो ग्यानेश कुमार जी हो, चाहे वो डॉक्टर सुखबीर सिंग संधू हो, आप टी एन सेशन जी जैसे election commissioners के उत्तर अधिकारी हैं, आप एक ऐसे election commission को आज चला रहे हैं, जिसको पूरी दुनिया देखती है, जिसकी पूरी दुनिया तारीफ करती है, कि भारत जैसे देश में आज तक कभी चुनाव की निश्पक्षिता पे सवाल नहीं उठा, तो आज मैं election commission से अपील करना चाहती हूं, कि भारतिय जन्ता पाटी और उनकी केंद्र सरकार के सामने नतमस तक मत होई है, जिस तरह इतने सालों के बाद भी पूरा देश टी एंसेशन जी को याद करता है, कि उन्होंने free and fair elections, a transparent election process, एक level playing field को एक नई उचाहियों पे लेके गए, अगर आज राजीव कुमार जी, ग्यानेश कुमार जी और सुकुबीर सिंग संदू जी, free and fair elections or level playing field नहीं होने देंगे, तो सभी गलत कारणों से आप तीनों को पूरा देश याद करेगा, आने वाले सौसाल तक याद करेगा, थांक यू, देखिए हम बिलकुर इस notice का जवाब देंगे, और हम इस notice के जवाब में, election commission को उनकी neutrality, उनकी non-partisanship की क्या जिम्मेदारी है, उसको याद करवाइए.